Hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. Student, मेरा नाम आकाश और मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जितने भी बच्चे दो हज़ार तेईस board exam देने वाले हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्लास टेंथ के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मैं लेकर आया हूं इंग्लिश के। देखिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों, बहुत सारे क्वेश्चंस मैं इंक्लूड किया हूं। जैसे पैसेज में इसमें तीन बताने वाला हूं। एक आपका अनसीन पैसेज आता है जो कि दस नंबर के लिए आता है, एक पोएट्री का पैसेज आता है और एक आपका प्रोज का पैसेज आता है। इसके बाद शॉर्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं, फिर लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने वाला हूं एंड मैच the column भी आप लोगों को साथ ही साथ बताने वाला हूं। मतलब इतना चीज आप लोगों को इस वीडियो में आप देखने को मिलेगा और सारे क्वेश्चंस मोस्ट इंपोर्टेंट है। ध्यान से आप लोगों को इन चीजों को समझते चलना है और नोट करते चलना है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक ही बात कहना चाहूंगा कि वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए देखिए, सबसे पहले हम लोग अनसीन पैसेज देखेंगे, क्योंकि पेपर में भी सबसे पहले आप लोगों को अनसीन पैसेज ही पूछा जाएगा, ठीक है। और प्रश्न पहला कैसे देगा यहाँ पे कि read the following passage carefully and answer the questions given below it. कह रहा है कि पैसेज को खूब ध्यान से केयरफुली से पैसेज को आप पढ़िए, पढ़ने के बाद इसका आंसर दीजिए। क्वेश्चन गिवन बिलो it, जो क्वेश्चन दिया है इसके नीचे दिया हुआ है। ये पैसेज जब आप खत्म हो जाएगा इसके जस्ट नीचे क्वेश्चन दिया हुआ है। पैसेज को पढ़ने के बाद जो क्वेश्चन नीचे दिया गया है उसका उत्तर देना है। चलिए, कम से कम एक बार पैसेज तो पढ़ना ही पड़ेगा, तभी तो आप उत्तर दोगे। उत्तर इसी में से आप लोगों को देना होता है। तो क्या है कि to try is the first step of the ladder of success. If you do not try you can't be successful. All the great men of the world led very diligent lives. They did not waste even a minute. Hence, they could perform such glorious deeds. One who work is bound to reap the reward of one's effort. Idleness is the way to ruin oneself. Therefore, one should give up idleness and having girded up one's loins should try to ascend up the hills to success. तो देखिए ये आप लोगों को यहां तक आप लोगों का पैसेज है, ठीक है। पैसेज एक बार मैं पढ़ लिया हूं, आराम से बढ़िया से आप लोग इस पैसेज को आप नोट कर लो। इसके बाद देखिए इसके नीचे प्रश्न दिया हुआ है, ठीक है, चार प्रश्न टोटल दिया है। कितना प्रश्न? चार। तो एक प्रश्न ऊपर वाला तीन नंबर का होता है, दूसरा भी तीन नंबर का, और दोनों प्रश्न दो दो नंबर का, दस नंबर आप लोगों को तुरंत मिलेगा आप लोगों को, ठीक है। और पहला प्रश्न क्या है मैं पढ़ता हूं यहां से। पहला प्रश्न यह है कि what should we do to get success in life, ठीक है। अब देखिए बस यहाँ पे पैसेज बड़ा होता है, ठीक है, ध्यान से पढ़ लीजिएगा, पैसेज बड़ा होता है लेकिन इसके आंसर बहुत ही ज्यादा छोटे होते हैं। जैसे what should we do to get success in life, अब क्वेश्चन जो ए है उसका आंसर देखिए कितना छोटा, बहुत ही ज्यादा छोटा है। क्या है कि to get success we should not be idle and should diligently try to do the task. देखिए बहुत ही दो लाइन का आंसर है, बहुत ही ज्यादा सिंपल है, ठीक है, आप आराम से याद कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद दूसरा जो प्रश्न है ना वह है कि what type of life did the great man of the world lead. करा है what type of life did the great man of the world lead. इसका आंसर भी दो ही तीन लाइन का है। देखिए कितने लाइन का, तीन लाइन का है। करा कि all great man in the world lived lived a very diligent life, they did not waste their time and could perform glorious deed successfully. ठीक है, तीन लाइन का छोटा सा आंसर है। इसके बाद यह दोनों का आंसर के बहुत ही ज्यादा छोटा छोटा क्या है, find out a word in the passage which means destroy. ठीक है, तो क्या है, चलिए डिस्ट्रॉय मीन्स क्या होता है, देखिए डिस्ट्रॉय का आप लिखेंगे रियून, क्या लिखेंगे, रियून लिखेंगे बस। इसके बाद लास्ट प्रश्न है दो नंबर के लिए, ये दो, ये भी दो नंबर का था, ये भी दो नंबर का। क्या है कि find out a word in the passage which is opposite of disgraceful. अब डिसग्रेसफुल का अपोजिट वर्ड आपको बताना है, तो ग्लोरियस होता है। क्या, ग्लोरियस। तो आप लोगों का देखिए चार नंबर, दो नंबर, दो नंबर, यहां से चार नंबर यहां से कंप्लीट हो गया, तीन नंबर, तीन नंबर, छह नंबर यहां से, टोटल दस नंबर आपके अनसीन पैसेज से आप लोगों का कंप्लीट हो गया। ठीक है, इसके बाद चलिए यहां से मैं इसको हटाता हूं।
अब आगे देखेंगे, आगे अब आप लोगों का जो क्वेश्चन है वो आप लोगों का शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं, ध्यान से एक भी प्रश्न आप लोगों को मिस नहीं करना, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश है, इंग्लिश में अच्छा मार्क्स आप लोगों को लाना है। अब हम देखने वाले हैं शॉर्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अभी हम लास्ट में देखने वाले हैं पोएट उसके पोएट्री के भी पैसेज देखने वाले हैं और प्रोज के भी पैसेज देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए पहले शॉर्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं, जो कि एक क्वेश्चन से आप लोगों को चार नंबर के लिए पूछा जाता है, ठीक है। मतलब दो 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 क्वेश्चन दिया रहता है, दो दो नंबर के आप लोगों को पूछे जाएंगे। तो चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न, what was the only way to save Tricki. तो देखिए इसका आंसर लिखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट ही आप लोगों का क्वेश्चन है, what was the only way to save Tricki. अब दो हज़ार बाईस में पूछा था। करा कि the only way to save Tricki as thought of by Doctor Herriot was to take him away from his mistress Mister Pumphrey. He knew that if Tricki stayed with Mister Pumphrey, his conditions would worsen, thus Tricki needed to be hospitalized. ठीक है, ये आप लोगों का क्वेश्चन और पहले का आंसर हुआ, ठीक है। देखिए दूसरा क्वेश्चन आप लोगों नोट कर लीजिएगा, ठीक है, आराम से। अब हम बढ़ेंगे क्वेश्चन दूसरे की तरफ, और क्वेश्चन दूसरा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सारे प्रश्न आप लोगों को तैयार करने हैं, ठीक है। चलिए प्रश्न दूसरा है कि what kind of thieves Hari Singh was, what kind of thieves Hari Singh was. तो इसका आंसर देखिए लिखेंगे कि आप कि Hari Singh was an experienced small town thieves who was fairly successful in his theft. He knew how to win others' trust and steal from them without getting caught. Without getting caught. ये क्वेश्चन नंबर दूसरा है, very very most important question, आप लोग नोट कीजिए। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पे तीसरा प्रश्न दिख रहा है आपको। तीसरा प्रश्न है कि how did Griffin save himself from Mister Hall. तो देखिए आंसर बहुत तीन लाइन का छोटा है कि to save himself from Mister Hall, Griffin opened up his bandage, whiskers, spectacles and even nose to show that he was invisible. ठीक है, ये क्वेश्चन तीसरा है। तो तीन हमने आप लोगों को शॉर्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताया। अब हम देखने वाले हैं लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब हम लोग देखने वाले हैं लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। देखिए लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं और वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये सारे प्रश्न आप लोगों को तैयार करने हैं। पहला प्रश्न है लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कि how did the hail stones affect the field of Lencho. तो देखिए आंसर क्या लिखेंगे, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोगों का यह प्रश्न है, दो हज़ार बाईस में भी प्रश्न पूछा था कि the hail stones that rained for an hours ruined Lencho field after the rain the field was white as it covered with salt. By the end not a single leaf was left on the trees, the flowers were gone from the plants and the corn was totally destroyed. ठीक है, देखिए बहुत ही सिंपल है, ज्यादा भारी आप लोगों का नहीं है और बहुत मैंने सिंपल कोशिश किया है कि लॉन्ग इंपॉर्टेंट अच्छे से लिखें सिंपल कि ताकि आप लोगों का हो पाए, क्योंकि बहुत लोगों को लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस याद होता नहीं हो, बहुत ही ज्यादा बड़ा देख के इसको घबरा जाते हैं। लेकिन हालांकि हमने बहुत अच्छे तरीके से आंसर को यहाँ पे मेंटेन किया हुआ है। चलिए क्वेश्चन दूसरा है कि why did Anne Frank maintain a diary. Very most important है कि why did Anne Frank maintain a diary. आप आंसर लिखोगे कि Anne thought that she could confide more in her diary than people because she did have a true friend. She did not know anyone with whom she could share her feelings, although she had a great number of friends and had also spent good times with them, but she was unable to share her wishes and thoughts with them. She also had a loving family and a good home. ठीक है, तो देखिए ये आप लोगों को कंप्लीट होता हुआ लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हमने दो आप लोगों को लॉन्ग इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दिया और आराम से इन चीजों को नोट कर लीजिए। चलिए इसके बाद हम आगे बढ़ रहे हैं मैच the column को लेकर। ठीक है, किसको, मैच the column को लेकर। और जैसा कि देख पा रहे हैं मैच the column क्या है, तो मैच the column यहाँ पे मोस्ट इंपोर्टेंट तीन नंबर के पूछे जाते हैं क्योंकि तीन देता है कि match the words of list A with their meaning in list B. कह रहा है कि लिस्ट ए में जो आपको दिया हुआ है वर्ड और लिस्ट बी में जो वर्ड दिया है, तो लिस्ट ए का मिलान लिस्ट बी में आप लोगों को करना है। जैसे लिस्ट ए में ए बी सी और लिस्ट बी में एक दो तीन दिया। लिस्ट ए में जो ए है वह है नो लॉन्गर, सोशेबल, इसके बाद अवार्डेड, लिस्ट बी में आपका फ्रेंडली, गेव, नो मोर। ठीक है, आंसर की बात करें तो सिंपल इसका आंसर है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ए का तीसरा मतलब नो लॉन्गर, नो लॉन्गर का आप लोगों को मिलेगा यहाँ पे नो मोर, नो लॉन्गर के मिलेगा नो मोर। इसके बाद दूसरा है यहाँ पे सोशिएबल, सोशिएबल का हो जाएगा आपका फ्रेंडली, क्या हो जाएगा फ्रेंडली। बस ये आपका दूसरा, तो दूसरा अवार्डेड हो जाएगा, अवार्डेड का क्या हो जाएगा गिव, अवार्डेड का गिव। ये मैच the column है, वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है, मैच the column इनको तैयार कर लेना आपको दो हज़ार तेईस बोर्ड एग्जाम के लिए। चलिए इसके बाद हम बात करें तो आगे आता है लिटरेचर का पार्ट। लिटरेचर में आपको मुलाकात होगी किससे, तो लिटरेचर में मुलाकात होगी आपको पोएट्री के पैसेज से। किसके? पोएट्री के पैसेज से। अब हम लोग पोएट्री के पैसेज देखने वाले हैं। ठीक है, देखिए वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट पोएट्री का पैसेज मैं आप लोगों को बता बताने वाला हूं। दो हज़ार बाईस में भी बहुत दो तीन कोड में लगातार एक प्रश्न पूछा था। तो पोएट्री का पैसेज वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है और इसे नोट कर लीजिएगा आप। क्या है एक बार पढ़ते हैं, फिर इसके नीचे भी क्वेश्चन दिया होता है और हम लोगों को आंसर देना होता है। कह रहा है कि I knew that the oppressors must be liberated just as surely as the oppressed. A man who take away another man's freedom is a prisoner of hatred. He is locked behind the bar of prejudice and narrow mindedness. I am not truly free if I am taking away someone else's freedom just as surely as I am not free when my freedom, just as surely as I am not when my freedom is taken from me. The oppressed and the oppressors alike are robbed of their humanity. ठीक है, तो ये आप लोगों का पोएट्री का पैसेज जो कि एक बार आप लोगों को केयरफुली ध्यान से पढ़ लेना है। इसके बाद इसके नीचे दो क्वेश्चन दिया हुआ है और इसी में से आप लोगों को आंसर्स बताना होता है। कह रहा है कि who according to Mandela is not free, और दूसरा है कि who are robbed of their humanity. तो देखिए पहले के हम लोग आंसर देखने वाले हैं who according to Mandela is not free. तो इसका आंसर देखेंगे, इसका आंसर बहुत सिंपल है कि according to Mandela both the oppressors and the oppressed is not free. The oppressed is not free because he is imprisoned by Prejudice and narrow mindedness, ठीक है, माइंडेडनेस। ये आप लोगों का क्वेश्चन एक आंसर रहा, ठीक है, नोट कर लीजिए सिंपल। दूसरा है कि who are robbed of their humanity, क्या है, who are robbed of their humanity, तो इसका आंसर आप लिखोगे सिंपल, बहुत ही ज्यादा दो लाइन का इसका आंसर है कि both the oppressors and the oppressed are robbed of their humanity, ठीक है, तो इसका भी आंसर कंप्लीट हो गया। तो देखा आपने पोएट्री का भी पैसेज हमने आप लोगों को बता दिया, दो क्वेश्चन पूछता पूछता दोनों का आंसर भी हमने बता दिया। अब देखिए लास्ट में अब हम लोग बात करने वाले हैं पोएट्री के पैसेज को। पोएट्री का भी पैसेज पूछा जाता है। अब हम पोएट्री के पैसेज को बात, मैंने बताया था ना तीन पैसेज में डिस्कस करूंगा, अनसीन पैसेज का हमने डिस्कस भी कर लिया, पोएट्री का भी कर लिया, और पोएट्री करने वाला हूं। अभी हमने पोएट्री का यह है वो प्रोज का होता है, मैं यहाँ पे मिस्टेक लिखा हुआ है, ये जो है ना इसको आप कैंसिल कीजिए, ये प्रोज होता है, सॉरी ये क्या होता है, प्रोज होता है, ठीक है, सिंपल ध्यान दीजिएगा आप लोग, ये प्रोज के पैसेज होते हैं, किसके, प्रोज के। अभी हमने प्रोज का देखा है, अब पोएट्री का देखने वाला हूं, ठीक है। तो पोएट्री का देख लीजिए पैसेज। तो पोएट्री का पैसेज है कि he should be lurking in shadow, he should be lurking in shadow, sliding through long grass near the water hole where plump deer pass, ठीक है। तो चार लाइन का आप लोगों का पोएट्री का पैसेज पूछता है और इसके नीचे भी दो क्वेश्चंस दिए होते हैं, उसका आंसर बताना होता है। दो क्वेश्चन दिया है इस प्रकार। ए पहला प्रश्न है कि where did the tiger wait for his prey, और दूसरा जो प्रश्न है वह है point out the rhyming word in the stanza. अब इन दोनों क्वेश्चनों का आंसर देना है हमें। तो पहला प्रश्न का आंसर दे रहे हैं जो कि है where did the tiger wait for his prey, इसका आंसर कैसे लिखोगे, सिंपल है, क्या लिखेंगे कि a tiger wait for his prey hiding in the shadow of trees, he would be sliding slowly through the long grass और sitting by some water hole for his prey to pass. और क्वेश्चन दूसरा बी जो है वह है point of the rhyming word in the stanza, rhyming word in the stanza बताना है, राइमिंग वर्ड बताना है इस स्टेंजा का। तो सिंपल बताएंगे कि the rhyming word are grass and pass, grass and pass rhyming word है इस स्टेंजे का, ठीक है, ग्रास एंड पास। तो देखिए कितना सिंपल है। तो इस प्रकार हमने पोएट्री के भी पैसेज देख लिया। तो तीन पैसेज हमने देख लिया, एक तो अनसीन पैसेज, एक प्रोज का पैसेज हमने देखा है, ठीक है। और इसके बाद पोएट्री का भी हमने पैसेज देख लिया। तो देखिए इतने सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन जितना हमने कहा था सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हमने बताया आप लोगों को। इस वीडियो में बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिला है आपको। ये सारे क्वेश्चंस को आपको नोट करना है और अच्छे से याद करके board exam में पहुंचना है। एक नोट्स बनाते चलिए जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ। तो वीडियो कैसी लगी बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलेंगे इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।